जल की संकट से समस्त गाउं परिशान ग्राम प्रधान द्वारा उचदिकारियों से की शिकायत बारताना छेत्र के अंतर गद्गने हर रोग गाउं सभा में इन गर्मी के दिनों में जलिस्तर नीचे चले जाने की कारण लोग पानी के लिए परशान होते हैं और दूर दूर तक जाकर पानी के लिए लाइन लगा कर खड़े होते हैं जहां प्रशासन द्वारा ना तो टैंकर की बिवस्था की गई और ना ही जल निकम द्वारा सप्लाई का पानी आता था जो वह भी बंद हो गया इस संकट की घड़ी में वर्तमान ग्राम प्रधान प्वारा आज तहसीलदार लेख पाल से सिकायत की गई इसकी सिकायत अंदेख ही कर दी गई और जब उपजिलादिकारी से बात की गई तो बताया गया कि SDM साहब इस समय कॉरंटाइन है आ जाएंगे तब बात होगी यद इसी तरह उचदिकारियों का कारनामे रहें तो इस छेटर का क्या होगा और उस भूखे गरीब लोगों का क्या होगा देखना अभिया है कि उचदिकारियों द्वारा ग्राम प्रधान वैचनात उर्फ बबलू की शिकायत पर कारवाही होती है या नहीं देखा जाए तो इ एक तरफ कुछ ऐसे अधिकारी हैं जो सरकार को बदनाम करने में लगे हुए हैं इस समय उपजिला दिकारी 12 तहसील की शिकायते सामने आ चुकी हैं प्रियांग एक्स्प्रस नेुज के लिए अंकुर यादव की खास रिपोर्ट आपका क्या नाम है मेरे नाम बैजना थैं मैह प्रहान ह्रो करूं सब्साइब यह अब ऐसे यहां पानी की संकड कप से इस्पानी के आप बना ही यहां दो वह से चलना है है दलकूर सभी आप परबाख अब जो हैंट पम थे उनको रिपेर करा रहे हैं और अक्सिल भी नहीं है पानी छोड़ दे रहे हैं वाटर लेवल नीचे हैं यहां पर यहां टेंकर की मांग की गई अब लोगों कब से परेसा नहीं है पानी पीनी के लिए अब लोगों कब से परेसा नहीं है पानी के लिए सब्सक्राव को अब यहां कई हैं परद्धान थे अभी आते थे हैं नहीं हैं परद्धान देंने परद्धान चलीगी ता हमागों आप यहां लोगों कभी किसी अधिकारी से सिकायद उकायद किये थे कभी उनका दरखास दिये थे, कोई अधिकारी जाए।